मित्रों, मार्कंडेय पुराण में ब्रह्मदेव ने मनुष्य जाति की रक्षा के लिए एक परम गुप्त, परम उपयोगी और मनुष्य के लिए कल्याणकारी देवी कवच एवं व देवी सुक्ता बताया है और कहा है कि जो मनुष्य इन उपायों को करेगा वह इस संसार में सुख भोग कर अंत समय में बैकुंठ को जाएगा। ब्रह्मदेव ने कहा कि जो मनुष्य दुर्गा सप्तशती का पाठ करेगा उसे सुख मिलेगा। भागवत पुराण के अनुसार मां जगदम्बा का अवतरण श्रेष्ठ पुरुषों की रक्षा के लिए हुआ है, जबकि श्रीमद् देवी भागवत के अनुसार वेदों और पुराणों की रक्षा और दुष्टों के दलन के लिए मां जगदम्बा का अवतरण हुआ है। इसी तरह से ऋग्वेद के अनुसार मां दुर्गा ही आद्य शक्ति है, उन्हीं से सारे विश्वस का संचालन होता है, उनके अलावा और कोई अविनाशी नहीं है। इसीलिए नवरात्रि के दौरान नव दुर्गा के नौ रूपों का ध्यान, उपासना व आराधना की जाती है तथा नवरात्रि के प्रत्येक दिन मां दुर्गा के एक एक शक्ति रूप का पूजन किया जाता है। हालांकि नवरात्रि पूरे साल में कुल चार बार आती है, जिनमें से दो नवरात्रियों को गुप्त नवरात्रि के नाम से जाना जाता है, जिनका अधिक महत्व नहीं होता, जबकि अन्य दो नवरात्रियों में भी एक अन्य पौराणिक कथा के अनुसार शारदीय नवरात्रि का ज्यादा महत्व इसलिए है क्योंकि देवताओं ने इस मास में देवी की आराधना की थी, जिसके परिणाम स्वरूप मां जगदम्बाओं ने दैत्यों का वध कर देवताओं को फिर से स्वर्ग पर अधिकार दिलवाया था। हिंदू धर्म की मान्यतानुसार दुर्गा सप्तशती में कुल सात सौ श्लोक हैं, जिनकी रचना स्वयं ब्रह्मा, विश्वामित्र और वशिष्ठ द्वारा की गई है और मां दुर्गा के संदर्भ में रचे गए इन सात सौ श्लोकों की वजह से ही इस ग्रंथ का नाम दुर्गा सप्तशती है। दुर्गा सप्तशती में अलग अलग जरूरतों के अनुसार अलग अलग श्लोकों को रचा गया है, जिसके अंतर्गत मारण क्रिया के लिए नब्बे, मोहन यानी सम्मोहन क्रिया के लिए नब्बे, उच्चाटन क्रिया के लिए दो सौ, स्तंभन क्रिया के लिए दो सौ व विद्वेषण क्रिया के लिए साठ से साठ मंत्र है। चूंकि दुर्गा सप्तशती के सभी मंत्र बहुत ही प्रभावशाली हैं, इसलिए इस ग्रंथ के मंत्रों का दुरुपयोग न हो, इसके हेतु भगवान शंकर ने इस ग्रंथ को शापित कर रखा है और जब तक इस ग्रंथ को शापोद्धार विधि का प्रयोग करते हुए शाप मुक्तो नहीं किया जाता, तब तक इस ग्रंथ में लिखे किसी भी मंत्र को सिद्ध यानी जागृत नहीं किया जा सकता और जब तक मंत्र जागृत न हो तब तक उसे मारण, सम्मोहन, उच्चाटन आदि क्रिया के लिए उपयोग में नहीं लिया जा सकता। हालांकि इस ग्रंथ का नवरात्रि के दौरान सामान्य तरीके से पाठ करने पर पाठ का जो भी फल होता है वो जरूर प्राप्त होता है, लेकिन तांत्रिक क्रियाओं के लिए यदि इस ग्रंथ का उपयोग किया जा रहा हो तो उस स्थिति में पूरी विधि का पालन करते हुए ग्रंथ को शाप मुक्त करना जरूरी है।
पौराणिक कथा के अनुसार जब असुरों और देवताओं के बीच भीषण युद्ध हुआ था, जिसमें देवता पराजित होने के स्थिति में थे, अर्धम की जीत होते देख माता पार्वती को अत्यंत क्रोध आया और उन्होंने धर्म की रक्षा हेतु रौद्र रूप धारण कर लिया। यह रौद्र शक्ति माता काली थी। माता पार्वती काली रूप धरकर रन में कूद पड़ी और राक्षसों का संहार करने लगी तथा रक्तपान करती हुई भयभीत करने वाली हुंकार भरने लगी। अंततः माता ने सभी राक्षसों का अंत तो कर दिया, लेकिन उनकी रक्तपान की इच्छा शांत न हो पाया। माता अपने इस रूप में अनियंत्रित हो गई, जिससे वो अपने सामने आने वाली सभी प्राणियों का भक्षण करने लगी। इससे सुर असुर, देवी देवता सभी भयभीत हो गए और मां काली के भय से मुक्ति होने के लिए ब्रह्मा जी के नेतृत्व में सभी भगवान शिव के पास गए और उनसे कहा कि हे भगवान भोलेनाथ, आप ही देवी काली को शांत कर सकते हैं और यदि आपने ऐसा नहीं किया तो संपूर्ण पृथ्वी का नाश हो जाएगा, जिससे इस भूलोक में न कोई मानव होगा, न ही जीव जंतु। भगवान शिव ने ब्रह्मा जी को जवाब दिया कि अगर मैंने ऐसा किया तो बहुत ही भयानक असर होगा। सारी पृथ्वी पर दुर्गा के रूप मंत्रों से भयानक शक्ति का उदय होगा और दानव इसका दुरुपयोग करना शुरू कर देंगे, जिससे संपूर्ण संसार में आसुरी शक्तियों का वास हो जाएगा। ब्रह्मा जी ने फिर भगवान शिव से प्रार्थना की कि हे भगवान भूतेश्वर, आप रौद्र रूप में देवी को शांत कीजिए और इस दौरान उदय होने वाले मां दुर्गा के रूप मंत्रों को शापित कर दीजिए, ताकि भविष्य में कोई भी इसका दुरुपयोग न कर सके। वहीं भगवान नारद भी थे, जिन्होंने ब्रह्मा जी से पूछा कि हे पितामह, अगर भगवान शिव ने उदय होने वाले मां दुर्गा के रूप मंत्रों को शापित कर दिया तो संसार में जिसको सचमुच में देवी रूपों की आवश्यकता होगी, वे लोग भी मां दुर्गा के तत्काल जागृत मंत्र रूपों से वंचित रह जाएंगे। उनके लिए क्या उपाय है ताकि वे इन जागृत मंत्रों का फायदा ले सकें? भगवान नारद के इस सवाल के जवाब में भगवान शिव ने दुर्गा सप्तशती को शाप मुक्त करने की पूरी विधि बताई और बोले, इस विधि का अनुसरण करने से शाप मुक्त होगा। शिव जी जानते थे कि देवी काली से उत्पन्न इस प्रचंड शक्ति ऊर्जपक का उपयोग राक्षस प्रवृत्ति के लोग अधिक से अधिक स्तर पर करेंगे, क्योंकि ऐसी भयानक और प्रचंड ऊर्जा का प्रयोग माता के भक्त कदापि नहीं करेंगे।